Welcome to my cg exam. आज हम लोग कंप्यूटर के mcq करने वाले हैं और कंप्यूटर के mcq में पर्टिकुलर आज का टॉपिक है प्रिंटर। प्रिंटर से रिलेटेड जो भी पॉसिबल क्वेश्चन बन सकता है मैं इसको इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने की कोशिश करूंगा। हम लोग का टारगेट है 1200 mcq क्वेश्चन करना। पटवारी का परीक्षा होने वाला है और पटवारी परीक्षा के लिए हम लोग 1200 mcq क्वेश्चन करने वाले हैं। आज इस सीरीज का पार्ट टू क्वेश्चन है। आप लोग को डेली mcq मिलेगा। डेली mcq कब मिलेगा? दोपहर के 12 बजे। दोपहर के 12 बजे आपको डेली का कंप्यूटर से रिलेटेड mcq मिलेगा। जब तक पटवारी की एग्जाम नहीं हो जाता तब तक ये सीरीज चलते रहेगा और हम लोग का टारगेट है हम लोग लगभग 1200 mcq कर लेंगे। तो जो भी पॉसिबल क्वेश्चन आज तक पटवारी के परीक्षा में पूछे गए हैं या किसी भी कंपटीशन एग्जाम में कंप्यूटर से रिलेटेड जो जो क्वेश्चन बने हैं उसको मैं आपको पूरा करा दूंगा और जब जब तक आपका एग्जाम है तब तक ये वीडियो चलते रहेगा, ठीक है। तो डेली 12 बजे दोपहर को, डेली 12 बजे दोपहर को आपको आना है और वीडियो देखना है और वीडियो पूरा देखिए। आप पूरा देखेंगे तो जो भी फैक्ट्स बन रहा है, पॉसिबल क्वेश्चन बनेंगे, मैं आपको वीडियो के बीच में बताते चलूंगा। अगर आप चैनल पे नए हैं तो आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे जरूर सब्सक्राइब कर लें। पहला क्वेश्चन है, ऐसा प्रिंटर जिसमें अक्षर प्रिंट करने के लिए प्रिंटिंग हेड तथा पेपर को एक साथ फोर्स किया जाता है वह कहलाता है। मतलब बोला जा रहा है कि मुझे प्रिंट करने के लिए हैमर के थ्रू, हथौड़े के थ्रू उसमें हम फोर्स लगा के, बल आरोपित करके प्रिंट करते हैं, तो उस प्रिंटर को क्या कहते हैं? तो चलिए मैं आपको इसका आंसर बता देता हूं। इसका सही आंसर है ऐसे प्रिंटर्स को इम्पैक्ट प्रिंटर कहा जाता है। इम्पैक्ट प्रिंटर में क्या होता है, हम जो टेक्नोलॉजी का प्रयोग करते हैं वो टेक्नोलॉजी क्या होता है, इसमें एक हथौड़े जैसा स्ट्रक्चर होता है। वो प्रिंटर को पेज के ऊपर, प्रिंटर के जो वर्ड्स लिखे होते हैं उसको पेज के ऊपर हथौड़े से, मतलब उसको एक्चुअली हथौड़ा नहीं होता, उसको हैमर कहा जाता है, उस हैमर से प्रिंट किया जाता है। लेकिन हथौड़े को हम इंग्लिश में हैमर कहते हैं, ठीक है। तो उस टर्मिनोलॉजी का यहाँ उपयोग किया जाता है, तो उस प्रिंटर को हम इम्पैक्ट प्रिंटर कहते हैं। तो आपको याद रखना है, ये दिख रहा है कुछ प्रिंटर को हम दो तरह से क्लासीफाई कर सकते हैं। एक होता है इम्पैक्ट, मैंने बताया जिसमें कौन सा टेक्नोलॉजी यूज होगा, हैमर वाला, इसमें अक्षरों को हैमर से फोर्स लगाकर प्रिंट किया जाता है। इस टेक्नोलॉजी के जो प्रिंटर्स होते हैं उसको इम्पैक्ट प्रिंटर कहते हैं। और नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर उन प्रिंटर को कहा जाता है जो इस टेक्नोलॉजी का उपयोग नहीं करते, उसमें कुछ अलग टेक्नोलॉजी होता है, जैसे इंकजेट है, थर्मल है, लेजर है, ठीक है। और लेजर प्रिंटर बहुत पॉपुलरली यूज होता है, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। मैं आपके और आगे बताते चलता हूँ जो पॉसिबल क्वेश्चन होते हैं, आप पहले इतना याद रखिए। अगला जो क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा प्रिंटर ग्राफिक्स प्रिंट नहीं कर सकता? ग्राफिक्स मतलब पिक्चर, चित्र, ये सबको प्रिंटर प्रिंट नहीं कर पाता है। तो चलिए मैं इसका आपको आंसर बता देता हूं। इसका जो सही आंसर है वो है daisy wheel printer. Daisy wheel printer कौन से कैटेगरी का प्रिंटर था, मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया है, ये इम्पैक्ट प्रिंटर है।
इम्पैक्ट प्रिंटर है। तो जो इम्पैक्ट प्रिंटर है वो जनरली ग्राफिक्स प्रिंट नहीं कर पा सक, कर पाते हैं। मैं आपको एग्जांपल से बताता हूँ, आपने जब शॉपिंग कॉम्प्लेक्स में या मॉल में कभी सामान खरीदा होगा तो आपको एक अजीब से प्रिंटर दिखाई देता है जो बिलिंग का काम करता है। उसमें कोई ग्राफिक्स प्रिंट नहीं होता है, उसमें अक्षर प्रिंट होते हैं। तो उस टेक्नोलॉजी के प्रिंटर को हम लोग इम्पैक्ट कहते हैं, ठीक है। तो जो डेजी व्हील प्रिंटर है, ठीक है, और या डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर है, ये प्रिंटर ग्राफिक्स प्रिंट नहीं कर सकती। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको ये याद रखना है। आगे बढ़ते हैं। एक बार में अगर कोई प्रिंटर एक कैरेक्टर को प्रिंट कर रहा है तो उस प्रिंटर को हम क्या कहेंगे? एक प्रिंटर है, यदि वो एट अ टाइम क्या प्रिंट कर रहा है, वन कैरेक्टर प्रिंट कर रहा है, तो उस प्रिंटर को हम क्या कहेंगे? ऑप्शन आपके सामने है, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो चलिए इसका आंसर मैं आपको बता देता हूं। इसका जो सही आंसर है वो है सीरियल प्रिंटर। हम याद रखिए, सीरियल प्रिंटर। सीरियल प्रिंटर किसे कहते हैं? ऐसा प्रिंटर जो एट अ टाइम एक कैरेक्टर, कैरेक्टर का मतलब होता है अक्षर, एक अक्षर को प्रिंट करता है, उसे हम क्या कहते हैं? कैरेक्टर प्रिंटर। ये आपको याद रखना है, एग्जाम में क्वेश्चन बनता है। कैरेक्टर प्रिंटर होता है, सीरियल प्रिंटर होता है, लाइन प्रिंटर होता है, पेज प्रिंटर होता है। तो ये सब प्रिंटर्स की टेक्नोलॉजी के आधार पर क्लासीफाई किया जाता है। आगे बढ़ते हैं। जो प्रिंटर प्रत्येक अक्षर को डॉट के जरिए प्रिंट करता है उसे क्या कहते हैं? जो प्रिंटर प्रत्येक अक्षर को डॉट, ऐसे डॉट डॉट करके वो प्रिंट करेगा, ऐसे डॉट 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 करके कोई वर्ड लिखेगा, जैसे अ लिखना है तो डॉट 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 करके प्रिंट करेगा, तो उस टेक्निक को क्या कहेंगे? तो इसका सही आंसर है डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर। वो डॉट के जरिए क्या अक्षर को प्रिंट करता है। डॉट मैट्रिक्स और सॉलिड फॉन्ट प्रिंटर किसके उदाहरण है? ऑप्शन आपके सामने है। तो ये दोनों ही कैरेक्टर्स प्रिंटर के उदाहरण हैं। इसको मैंने बताया था अभी आपको, जो ऐसा प्रिंटर जो अक्षर प्रिंट करे एट अ टाइम उसको कैरेक्टर प्रिंटर कहते हैं। सीपीएस का पूर्ण रूप क्या है? तो चलिए इसका आंसर मैं आपको बता देता हूं। सीपीएस का पूर्ण रूप है कैरेक्टर पर सेकंड। याद रखिए, कैरेक्टर पर पी से एस से सेकंड। ऐसा प्रिंटर जो पर सेकंड में कई कैरेक्टर प्रिंट करता है उसे हम क्या बोलते हैं? Character CPS, character per second. ठीक है, इसको आपको याद रखना है। इस तरह से पेज पर मिनट पीपीएम, ये भी एक प्रिंटर आता है, आपको याद रखना है। पीपीएम पेज पर मिनट, वो एक मिनट में पूरा पेज प्रिंट करता है। ठीक है, ये पढ़ेंगे अपन, आगे पढ़ते हैं। प्रिंटर को दाएं से बाएं और बाएं से दाएं ले जाने का काम कौन करता है? प्रिंटर का जो, जो होता है, इसमें एक सिस्टम लगा हुआ है, टेक्नोलॉजी है, वो प्रिंटर के कर्सर को, कर्सर नहीं बोलेंगे उसको, उसको एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाता है और दूसरे स्थान से पहले स्थान तक वापस लेके आता है, उसको हम क्या बोलते हैं? तो चलिए मैं इसका आंसर बता देता हूँ। इसका सही आंसर है हेड असेंबली। याद रखिए, हेड असेंबली प्रिंटर को मूव करता है एक स्थान से दूसरे स्थान तक। जब प्रिंटर को बिना कंप्यूटर से जोड़े केवल प्रिंटर के द्वारा प्रिंट कॉपी से निकालते हैं तो उसे क्या कहते हैं?
तो इसका आंसर मैं आपको बता देता हूं, इसका आंसर होता है प्रिंटर का सेल्फ टेस्ट, ऑप्शन ए। प्रिंटर का सेल्फ टेस्ट मतलब प्रिंटर सही काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, प्रिंटर खराब है कि जब हम नया प्रिंटर लेने गए हैं तो बिना कंप्यूटर बिना कंप्यूटर के जोड़े हम एक प्रिंट निकाल के चेक करते हैं। तो इसे क्या होता है, इसे हम कहते हैं, इस टर्मिनोलॉजी को कहते हैं प्रिंटर का self test, self test of printer इस टर्मिनोलॉजी को कहा जाता है। जो प्रिंटर छपाई करते समय अक्षर के आकार की स्याही का फुहार छोड़ता है जिससे अक्षर छपते हैं, उसे क्या नाम मिला है? उस प्रिंटर को हम क्या कहते हैं? जो प्रिंटर अक्षर छापते समय या कैरेक्टर छापते समय किसकी फुहार छोड़ता है? स्याही की फुहार छोड़ता है, ठीक है। तो उस टेक्नोलॉजी का प्रिंटर को हम क्या कहते हैं? तो चलिए मैं इसका आंसर बता देता हूं, उसे हम इंक जेट प्रिंटर कहते हैं। जो इंक जेट प्रिंटर है, ये मैंने आपको बताया था, ये इम्पैक्ट नहीं है, नॉन इम्पैक्ट है, ये हमने पढ़ा था नॉन इम्पैक्ट। तो जो नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर का हम लोग क्लासीफाई कर रहे थे, तो उसमें एक क्लासिफिकेशन हमने पढ़ा था कि वो कौन सा था, इंक जेट था। तो नाम से क्लियर है कि वो क्या करता है, इंक का फुहार करता है। तो फुहार करते समय ये अक्षर छपते जलना चालू हो जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन है लेजर किरणों की मदद से प्रिंट करने वाला प्रिंटर क्या कहलाता है? एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है ये। तो चलिए इसका सही आंसर मैं आपको बता देता हूं। इसका जो सही आंसर है वो है लेजर प्रिंटर। जो लेजर प्रिंटर होता है ना, जो मॉडर्न में अभी बहुत ज्यादा चलन में जो है, ये अच्छा प्रिंटर होता है। ये जो लेजर प्रिंटर है ये लेजर किरणों का उपयोग करता है। जिस तरह से माउस आप देखे होंगे, कंप्यूटर के जो माउस है उससे एक रेड कलर का लेजर निकलते रहता है, उसमें इसमें भी सेम टेक्नोलॉजी यूज होता है लेजर प्रिंटर में भी। लेजर प्रिंटर किस श्रेणी का प्रिंटर है? इंपैक्ट है, नॉन इंपैक्ट है, लाइन प्रिंटर है, सीरियल प्रिंटर है? तो मैंने इसका आंसर फर्स्ट क्वेश्चन में आपको बताया था, तो चलिए मैं इसका आंसर फिर से बता देता हूँ। इसका आंसर है नॉन इंपैक्ट प्रिंटर। हमने देखा था लेजर प्रिंटर जो है नॉन इंपैक्ट श्रेणी का है। लेजर प्रिंटर में फॉन्ट का प्रयोग क्यों करते हैं, फॉन्ट का उपयोग क्यों किया जाता है? बहुत ही सरल है, अलग अलग किस्म के टाइप स्टाइल को लोड करने के लिए हम लेजर प्रिंटर में या किसी भी प्रिंटर में हम फॉन्ट का उपयोग करते हैं। जब डाटा को प्रिंटर में प्रिंट करने के लिए भेजा जाता है तो यह डाटा प्रिंटर में प्रिंट होने तक जिस स्थान तक रहता है उस स्थान को कहते हैं। जैसे ये कंप्यूटर है, ये कंप्यूटर है, पीसी है, और यहाँ पर प्रिंटर लगा हुआ है। जैसे ही मैंने यहाँ से कंट्रोल पी किया तो कंट्रोल पी करने के बाद तुरंत प्रिंट नहीं निकल रहा है, प्रिंटर में कुछ वर्क हो ही रहा है ऑलरेडी। तो मैंने कुछ डॉक्यूमेंट को प्रिंट किया तो ये किस मेमोरी में जाके स्टोर रहता है। फिर जैसे प्रिंटर फ्री होगा, फ्री स्टेट में आएगा, तब यहाँ से डाटा प्रिंटर को वापस जाएगा, तब प्रिंटर पेज फिर से प्रिंट करेगा। तो ये कौन से मेमोरी कहाँ पर स्टोर रहता है? तो चलिए इसका आंसर मैं बता देता हूँ। इसका आंसर है डाटा बफर। याद रखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं। फोटोग्राफिक फोटोग्राफ प्रिंट करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है?
ऑप्शन आपके सामने है। तो चलिए इसका आंसर मैं आपको बता देता हूँ। तो सही आंसर है फोटोग्राफिक प्रिंटर होते हैं, जिससे हम फोटोग्राफ प्रिंट करने के लिए उपयोग करते हैं। फोटोग्राफ प्रिंटर में कौन से पेपर का उपयोग होता है? ऑप्शन आपके सामने है। तो चलिए इसका सही आंसर मैं आपको बता देता हूँ। इसका सही आंसर है ब्रोमाइड पेपर। ब्रोमाइड पेपर का उपयोग किया जाता है फोटोग्राफ को प्रिंट करने के लिए, इतना आपको याद रखना है। तो आज हमने प्रिंटर से पंद्रह क्वेश्चन किए। मैं धीरे धीरे क्वेश्चन की संख्या बढ़ाते चलूंगा। कल हम लोग कुछ थोड़ा ज़्यादा क्वेश्चन करने की कोशिश करेंगे। टारगेट जो है बारह सौ क्वेश्चन mcq हमको लगभग पहुंचना ही है आपके एग्जाम से पहले। और उसके बाद देखिएगा जो हम बारह सौ क्वेश्चन किए हैं उसमें से ही लगभग कुछ क्वेश्चन आपके एग्जाम में जरूर आएंगे, ठीक है, कोई बाहर नहीं जाएगा। आपको डेली वीडियो देखना है, ठीक है। तो ये बारह बजे का शो है, बारह बजे डेली बारह बजे आपको ये वीडियो मिल जाएगा, ठीक है। Thank you.